साई बाबा जन कल्यान सेवा समीती के दोरा बच्चों को निशुल्क वित्रन की गई स्कूल की वस्तुएं मैनपुरी विकास खंड बेवर के ग्राम भेसरोली में साई बाबा जन कल्यान सेवा समीती के द्वारा गरीब बच्चों को निशुल्क पढ़ाने की वस्ता की गई एवम ग्राओं में जो बच्चे गरीबी के कारण शिक्षा से वंचित रह जाते हैं एसे बच्चों के लिए साई बाबा जन कल्यान सेवा समीती के द्वारा निशुल्क शिक्षा देने की मुहीम काउगाओं में चालू की गई ग्राम भेसरोली के सभी बच्चों को निशुल्क स्कूल की वस्तोए परदान की गई और करोना युद्धों को सम्मान पत्र दे कर सम्मानित किया गया मुक्Яति IT ती सियो भोगाओ अमर भादुर एवम अनील गुरू जी का सम्मान पत्र दे कर भव्यसवागत किया गया सियो भोगाओं अमर भादूर सिंग ने बच्चों को पढ़ने की प्रेण दी और कहा तो वह मुझे सूचित करें उसको मैं निशुल्क पढ़ाऊंगा एवं बच्चो को पढ़ाने के लिए जागरुक किया इस मोगे पर उपस्तित साई बाबा जन कल्यान सेवसमिती के अध्धक्ष ग्यान चंद्र सिंग्ग, संसापक अर्विंद सिंग, सियो भोगाउं अमर बहदु, अनिल गुरुजी, चोकी परभारी तेजवीर, परबंदक आचरिय राम परकाश, राम परधान, भैंस रोली कु जितेंदरपाल, सीताराम आधी, छेतरवासी मोजूद रहे। मैनपुरी से अमरजीत सिंग की रिपोर्ट, प्राइमेटी न्यूस थी के जितने बच्चे हैं, जो नहीं पड़ना चाते हैं जा इंकी विवस्थाएं कुछ ऐसी हैं, इसकी विजह से नहीं पढ़पा रहे हैं, तो हम लोगों ने एक बेपना मिशन बनाया है कि जोब पढ़पा रहे हैं उन बच्चों को निशलक शिक्षा देने का पी मोहम उसकी आज यह शुरुवात है और हम जहां जहां हम लोगों को इसी जो स्पॉर्ट मिलेंगे जहां बच्चे किसी कारण बस नहीं पल पा रहे हैं उन बच्चों को परहने का हम लोग पूरा प्रयात्न करेंगे और जो भी उनकी संभब जहां से मताइं पता बता हैं मैं परमू क्योंकि इसके भाई अद्मिन द्वारा ये एक निड़ा लिया गया है संस्ता का एक बहुत अच्छा निड़ा है समाज को देखते हुए कि जो बच्चे इस ग्राम भैस रॉली में अपने अर्थ के अवाव में या अपने कौपी किताबों के अवाव में अगर सिच्छा ग जाएगा उसके लिए इस संस्ता पूरी तरह से तन्मन धंजे इनके साथ प्रयास रत है और ये इनका निड़े इस संस्ता का निड़े समाज के लिए बहुत अच्छा का रहा है और इस तरीके का प्रयास समाज में इस तरीके की कारकरम समय समय पर आईजित किये जाने चाहि समाज में अच्छे नागरिकों कर लिर्मार हो से